हेलो गाइज मेरा नाम है सन्नी आप देख रहे हैं पासी चैंप और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऑक्सीजन स्लेंडर के बारे में और ये वीडियो जी स्लेंडर के उपर मैंने बनाई है ये दूसरे स्लेंडरों से काफी लाइट वेटिड है और आप इसको इसके साथ में ही रेगुलेटर भी बिलता है और आप जो अक्सीजन का फ्लो ए उसको अच्छे से कंट्रोल विगारा भी कर सकते हैं और जो ये यूज करने में हैं ये बिल्कुली इजी है तो आप इसको घर पर यूज कर सकते हैं या फिर वो लोग जो ऑक्सीजन थेरपी क तो रेगुलरी ले रहे हैं उनके लिए काफी नोलेज़ेबल वीडियो हो सकता है काफी यूसफुल वीडियो हो सकता है तो चादा टाइम वेस्ट नहीं करते लेट्स डाइव इंटु इंट तो गाइज यह है ऑक्सी कंपनी का अर्टा लाइट ऑक्सीजन स्लेंडर और इसे सिर्फ एक हाथ से उठा पा रहा हूं बलकि जो दूसरे ऑक्सीजन स्लेंडर होते हैं उन्हें दो लोगों की मदद से ही उठाया जा सकता है लेकिन यहां पर मैं इसे केवल एक हाथ से उठा रहा हूं तो आप खुद समझ सकते हैं कि इसका जो वेट है कितना लाइट हो देख्यां डेख्या मैं जूम कर के ऑफ दिखाता हूं इसे सकते हैं और जो यह फिल्य करसकते हैं कि एक लीटर पर दोल तीन लीटर पर आगए चार लीटर पर छे लीटा पर तो गाइस आप अपनी हिसाब से जो पेचेंट की सेट्वशन है यह फिर जो लोग्टर मैं प्रेस्क्राइब क्या होगा जितने फिलो फरें चलाना या ऊक्सिजन थरीपी देनी आप उसके इसाब सकते और यहां से ओन ऊफ कर सकते हैं और यह जो फिलोमेटर है गाई EAS एजली रेंट पर भी मिल जाते है और जो इसका रेंट है गाईज ये एक हजार रुपे पर मंत का होगा तो ये काफी काफी बजट का ओप्शन हो सकता है जो लोग ऑक्सिजन कंसेट्रेटर को नहीं खरीबना चाहते और जो इसका बैक आप ये दस घंटे का कुछ का दे देग एजली तो ये देखिए ये है हमारा अल्टर लाइट आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लें और शेयर कर लें उन सभी लोगों के साथ जिने इस वीडियो की जरूरत हो और अगर आप चैलन पर नहीं है तो चैलन को सब्स सबस्कत्र लाइज भी कर लें आपकोण सब्सक्तर लाहाँ जरूरत